नमस्कार, मैं सुशील पाल और आप देख रहे हैं mttv india. हिंदुस्तान में मशहूर होना भी एक दिक्कत है और ये दिक्कत इस समय आईएएस टीना डाबी झेल रही है। टीना डाबी वही है जिन्होंने साल 2015 में यूपीएससी टॉप किया था और साल 2018 में आईएएस आमिर हुल शफी खान से शादी कर खूब सुर्खियां बटोरी थी।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
टीना डाबी अजमेर में ही ट्रेनिंग कर चुकी है, लेकिन आईएएस टीना डाबी अब विवादों में है। फिलहाल राजस्थान के भीलवाड़ा एसडीएम पद पर कार्यरत टीना डाबी पर सीएए और एनआरसी के विरोध में कथित तौर पर फेसबुक पर टिप्पणी किए जाने का गंभीर आरोप लगा है। वहीं दूसरी ओर जब हमने फेसबुक खंगाला तो टीना डाबी के नाम से फेसबुक पर 100 से ज्यादा फेक अकाउंट नजर आ रहे हैं, जिसे अब तक रोका नहीं गया है। लेकिन हमारे यहाँ असली और नकली का पता आखिर लोगों को कहाँ पता चलता है? हमारे यहाँ तो I am टीना डाबी नाम के पेज को भी असली मान लिया जाता है। खैर, ये सब समझदारी छोड़ भीलवाड़ा भाजपा ने गृह मंत्री को पत्र लिखकर एसडीएम टीना डाबी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। भीलवाड़ा भाजपा जिला अध्यक्ष लादू लाल तेली के नेतृत्व में भाजपा नेताओं और पदाधिकारियों ने आईएएस टॉपर एसडीएम भीलवाड़ा टीना डाबी के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर प्रदर्शन भी किया है और गृह मंत्री के नाम भीलवाड़ा जिला कलेक्टर राजेंद्र भट्ट को ज्ञापन भी सौंपा है। ज्ञापन में स्पष्ट लिखा है कि 17 दिसंबर 2019 को सीएए और एनआरसी को लेकर एसडीएम टीना डाबी ने फेसबुक पर विवादित टिप्पणी की थी। मीडिया से बातचीत में जिला अध्यक्ष तेली ने कहा है कि आईएएस जैसे संवैधानिक पद पर होकर एक अधिकारी द्वारा सरकार और संविधान विरोधी टिप्पणी करना आचरण अधिनियम के खिलाफ है। इसकी जांच केंद्र सरकार द्वारा गृह मंत्रालय और शीर्ष एजेंसियों से करवाई जानी चाहिए, जिस पर भीलवाड़ा जिला कलेक्टर भट्ट ने ज्ञापन देने आए भाजपा प्रतिनिधि मंडल से बातचीत कर जानकारी दी है कि मामले में प्रारंभिक जांच में सामने आया है कि टीना डाबी के नाम से फेसबुक के ऊपर 120 अकाउंट बने हुए हैं, जिनकी जांच करवाई जा रही है। जिला कलेक्टर ने प्रतिनिधिमंडल को आश्वस्त किया है कि ज्ञापन केंद्रीय गृह मंत्रालय को भेजकर जांच शुरू करवाई जाएगी। गौरतलब है कि 17 दिसंबर 2019 को सोशल मीडिया पर टिप्पणी के बाद ट्रोल हुई टीना डाबी ने अपने एक फेसबुक अकाउंट को अधिकृत बताते हुए उस पर पोस्ट डाली और यह भी लिखा कि उनके नाम से फेसबुक पर कई फर्जी अकाउंट बने हुए हैं जो विवादित पोस्ट कर रहे हैं। वे खुद भी अज्ञात के खिलाफ उनके नाम से विवादित पोस्ट डालने का मामला दर्ज करवा रही हैं।